तो एक और बेहतरीन एक्सपायरी रही यहाँ पे बियर्स के लिए। बैंक nifty जैसे एंटिसिपेटेड था, यहाँ पे जिस तरीके से बैंक nifty का प्राइस एक्शन था, मैंने आपको पहले भी कहा कि शॉर्ट करने की इच्छा हो तो बैंक nifty में करिए। Nifty might be flat, Nifty को कोई ना कोई खींचने के लिए ऊपर कभी ना कभी रिलायंस आ जाएगा, फार्मा आ जाएगा, आईटी आ जाएगा, एफएमसीजी आ जाएगा, लेकिन बैंकिंग एज अ सेक्टर बहुत वीक लग रहा है। कल भी मैंने आपको ये व्यू दिया था। एंड जैसे ही इक्यावन हज़ार पाँच सौ के नीचे बैंकिंग सेक्टर जाएगी, सीधा इक्यावन हज़ार का लेवल है, उसके नीचे पचास हज़ार पाँच सौ, ये लेवल्स की डिस्कशन हम लोगों ने कल करी थी। तो अकॉर्डिंगली आज कामकाज हुआ, मार्केट काफ़ी ऊपर मौका भी दिया यहाँ पे शॉर्टर्स को, फिर यहाँ से जो है एक रैली स्टार्ट होती है, इम्पल्स पुल बैक की स्टोरी। एंड एग्जैक्टली पचास हज़ार सात सौ पे सात सौ अस्सी का लो लगाने के बाद यहाँ से रिकवरी स्टार्ट होती है बैंकिंग सेक्टर में। लेकिन ये जो मोमेंटम था इसमें काफ़ी अच्छा पैसा लोगों के बन चुके होंगे, जिन लोगों ने यहाँ पे प्रिएम्प्ट किया था या फिर कल का एनालिसिस आपने सुना या फिर यहाँ पे कुछ आपने प्राइस एक्शन को स्टडी किया एंड रिस्क टू रिवॉर्ड आपने समझा कि यहाँ पे शॉर्ट करने में ज़्यादा समझदारी है। अगर आपने शॉर्ट यहाँ पे किया होगा तो लगभग 1100 पॉइंट आपको यहाँ पे जो है रफली कैप्चर करने को मिला, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी यहाँ पे जो है मार्केट्स में आज फॉल देखने को मिली, एक तरफा गिरावट आज बैंकिंग स्टॉक्स में था। एक्सपायरी आज बैंक nifty की थी, लेकिन nifty आज सुस्त रहा पूरा दिन। तो देखिए अभी आगे पीछे करके दोनों एक साथ भाई बहन एक साथ आ ही जाएंगे, लेकिन फिलहाल के लिए जो है बैंक nifty में काफ़ी ज़्यादा जो है एक नेगेटिव बायस थी, तो बैंक nifty एक्सपायरी भी ख़राब हुई। एंड कल जिस तरीके से बजट की जो आफ्टर हैंग है यहाँ पे मेरे हिसाब से बजट का भी यहाँ पे थोड़ा इफेक्ट था, बिकॉज देखिए अभी सोना का जो इम्पोर्ट ड्यूटी है वो भी आपने सस्ता कर दिया, स्टॉक स्टॉक मार्केट में म्यूचुअल फंड में इतना पैसा आ रहा है बैंक से, तो एफडी बचा कुचा लोगों का जितना है वो सब तुड़वा के लोग अभी सोना वोना खरीदने के लिए तैयार हो रहे हैं। कल मैंने इसका एक व्यू भी आपको शेयर किया था। एंड देखिए आज अकॉर्डिंगली बैंक nifty उसके कारण ही वीक होता हुआ दिखा, बिकॉज देखिए डिपॉजिट ही बैंक्स के लिए आ, मतलब सबसे इंपॉर्टेंट होती है। अगर डिपॉजिट नहीं रहेंगे, डिपॉजिट ग्रोथ अगर बैंक्स में नहीं होंगे तो बैंक लोन कहाँ से देगी, फिर उसको हाईएस्ट इंटरेस्ट पे आरबीआई से लोन उठाना पड़ेगा, फिर जाके आपको लोन देंगे, फिर लोन का भी ब्याज महंगा, फिर लोन कौन लेगा। तो इसके कारण जो है बैंक्स में काफ़ी तकलीफें हैं आज। हालांकि बैंक nifty नीचे से काफ़ी अच्छा रिकवर भी हुआ है, fifty one thousand three one seven, fifty one thousand three one seven ये लेवल्स पे जो है आज बैंक nifty की फाइनल क्लोजिंग आई है। तो कल का डिस्कशन करेंगे। कल सबसे इंपॉर्टेंट डे है nifty की मंथली एनल यहाँ पे जो है एक्सपायरी, मंथली की यहाँ पे जो है nifty की एक्सपायरी है, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डे होने वाला है।
आज बैंक nifty की मंथली एक्सपायरी नहीं थी, थर्टी फ़र्स्ट को होगी, लेकिन nifty की कल मंथली एक्सपायरी है, तो यहाँ पे एक्सपायरी से पहले nifty चौबीस हज़ार चार सौ तेरह यानी कि चौबीस हज़ार पाँच सौ के नीचे यहाँ पे जो है फाइनल क्लोजिंग nifty की देखने को मिली है। लगातार दो ट्रेडिंग सेशन से ये चौबीस हज़ार पाँच सौ के नीचे ही क्लोज कर रहा है। तो ये थोड़ा बहुत जो है नेगेटिव सेंटीमेंट है। हालाँकि आज nifty ज़्यादा गिरा नहीं, नीचे से इसने रेजिलिएंट दिखाया। हीट मैप पे देख लेते हैं। हीट मैप पे देखिए मेजरली आज insurance stocks because of ICICI Pru, ICICI Prudential में यहाँ पे काफी दमदार रिजल्ट आने के कारण इसने सारे इंश्योरेंस सेक्टर को ही यहाँ पे जो है बुलिश बना दिया। H D F C life, S B I life, L I C, I C I C I Pru, Lombard, सारे इंश्योरेंस स्टॉक्स आज चले। इसके साथ साथ रिलायंस ने भी पार्टिसिपेट किया, फार्मा स्टॉक्स में से सन फार्मा, ऑल्सो दूसरे काउंटर्स में से NTPC, power grid, coal India, ये सारे स्टॉक्स ने आज पार्टिसिपेट किया, nifty को ऊपर रखने का काम किया है। अगर आज रिलायंस वगैरह नहीं चलती तो I am sure कि बैंक nifty जब दो दो परसेंट गिर रहा था तब nifty तीन चार परसेंट गिर जाती। तो आज काफ़ी सारे सेक्टर ने जो है nifty को संभालने का काम किया है, जिसमें से जैसा मैंने बताया इंश्योरेंस सेक्टर था, H D F, H D F C life, I T में से कुछ चुनिंदा काउंटर्स आज चले जैसे टेक महिंद्रा, एंड टेक महिंद्रा का याद रखिए रिजल्ट भी है, तो रिजल्ट देखना पड़ेगा कि टेक महिंद्रा का कैसा आता है। बीपीसीएल ऑयल कंपनी आज ओएनजीसी, बीपीएसएल, मैंने आपको कल ये स्टोरी बताया था कि nifty हो सकता है यहाँ से ऊपर नीचे करके एक दो दिन आगे पीछे थोड़ा रेंज बाउंड हो जाए, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे सेक्टर है ना। बैंक nifty क्या है, सिर्फ बैंक्स एंड फाइनेंस कंपोनेंट मिला के बैंक nifty है, लेकिन nifty में काफ़ी सारे और भी सेक्टर है। तो आज आईटी, कल एफएमसीजी, परसों ऑयल टू केमिकल, ये सारे स्टॉक्स चल जाएँगे तो nifty नीचे आ ही नहीं पाएगा। तो ऐसा ही कुछ होता हुआ दिख रहा है। मार्केट तो यहाँ पे एक तरफा बैंक nifty नीचे आ रही है, लेकिन nifty यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा रेंज बाउंड। जब बैंक nifty दो परसेंट डाउन तब nifty जस्ट चौबीस हज़ार तीन सौ दस पे आ रहा है। तो ये होता है positive biasness, inflow of money, जो अभी कैपिटल मार्केट्स में इनफ्लो देखने को मिल रही है by retailers, by DIIs, by FIIs। तो पैसा सबके पास है, सब कैश पे बैठे हुए हैं। जब भी मार्केट, खास करके nifty जब भी नीचे आ रही है, they are buying the bottom. तो बॉटम फिशिंग जबरदस्त चल रही है बाजार में, जिस तरीके से nifty का चार्ट देख के समझ में आता है। लेकिन एक और वीकनेस भी है nifty में जिसका हम लोग चर्चा करेंगे, तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बार लाइक का बटन दबा दीजिए। And yes, we are running some hero offers. Hero offers में देखिए आज काफ़ी बेहतरीन कॉल्स यहाँ पे जो है हम लोगों ने शेयर किया। nifty का यहाँ पे 24,350 का call option in no time from 87 it shot up to 140 rupees, तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे Premium प्लस में जो है डेली बेसिस पे गाइड किया जाता है। Follow up guidance, Nifty bank Nifty fin Nifty, Sensex, mid cap, stock option, stock future, equity intraday, equity positional, short term, long term, everything is covered in this particular group. इस पे ज्वाइन करने के लिए, जुड़ने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से डायरेक्टली आप जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में क्लिक करिए लिंक में and web dot fan connect dot com ये लिंक आपको देखने को मिलेगा। Just click on this link and you will be redirected to the website. यहाँ पे जो है आपको जुड़ना है web dot fan connect dot com के through. Finostat premium plus community, जिसमें हम लोग एक हीरो ऑफर यहाँ पे रन कर रहे हैं, वो ऑफर ये है कि अगर आप कूपन कोड यूज करते हैं लाइफ टाइम Premium प्लस में, coupon code is Nifty twenty four K, नीचे डिस्क्रिप्शन में पिन कमेंट्स में कूपन कोड दिया गया है। Credit card, debit card, PhonePe, UPI, Paytm, किसी भी पेमेंट मेथड से आप पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा आप मंथली या ईयरली इसमें सॉरी क्वार्टरली प्लान्स भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड अगर आप हमारे डीमैट अकाउंट से यहाँ पे जो है हमारे दिए हुए लिंक से अगर आप यहाँ पे अपना डीमैट अकाउंट खोलते हैं तो ये आपको जो है एक महीने का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री में मिलने वाला है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, टेलीग्राम ऑफिशियल चैनल का लिंक दिया गया है, Finostat स्टॉक्स ट्रेडर ये टेलीग्राम चैनल में आपको जुड़ना है। जो पिन मैसेज है इस पर क्लिक कीजिए, Finostat associate partner hero offer from Upstox and Espresso. किसी भी रेपुटेड ब्रोकर से अगर आप अपना डीमैट अकाउंट खोलते हैं, हमारे दिए हुए लिंक से क्लिक करके अगर आप डीमैट अकाउंट खोलते हैं एंड उस पर ट्रेडिंग करते हैं minimum seven days, you will get one month of premium community subscription absolutely for free. ठीक है, तो इस ऑफर को मिस मत करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं कल का एनालिसिस। सबसे पहले जो है यहाँ पे डिस्कस करना है कल के लिए बैंक nifty, उसके बाद कुछ स्टॉक्स का डिस्कशन करेंगे एंड उसके बाद जो है हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पे मंथली एक्सपायरी जो nifty का है, क्या स्ट्रैटेजी बनानी है कल के लिए, कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट रहेंगे। मेजरली जो पीसीआर ओवरसोल्ड दिखा रही है, स्टॉक्स में रेजिलिएंट हम लोग देख रहे हैं, nifty फिफ्टी स्टॉक्स में काफ़ी अच्छा जो है ट्रैक्शन है। बैंकिंग को छोड़ के nifty फिफ्टी के बाकी कंपोनेंट्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं। तो कल के लिए क्या स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए? आज जैसे आपको बैंक nifty में फॉल देखने को मिला, क्या कल वो nifty में आपको मंथली एक्सपायरी के दिन देखने को मिल सकता है? एंड इसके अलावा और भी चर्चा करेंगे हम लोग कल के लिए मेजरली कौन से स्टॉक्स इंपॉर्टेंट है, लेकिन सबसे पहले यहाँ पे डिस्कस करेंगे बैंक nifty के बारे में। देखिए कल का कैंडल बेयरिश एंगल्फिंग कैंडल था, मैंने पहले ही बताया था कि बैंक nifty आज का डे लो काटेगी तो वहां से मिनिमम इक्यावन हज़ार एंड पचास हज़ार पाँच सौ तक के मोमेंटम जो है ओपन हो जाएंगे, तो डोर ओपन हो जाएंगे पचास हज़ार पाँच सौ तक का। ये मैंने कल के एनालिसिस में बताया था। तो आज देखिए एग्जैक्टली आज की क्लोजिंग देखिए कल के डे लो के नीचे आई है। तो इसका क्या मतलब? इसका मतलब ये है कि मार्केट धीरे धीरे price wise and time wise correction में जा रही है। आपको समझ भी, भी नहीं आएगा मार्केट कब चार पाँच हजार पॉइंट नीचे आ जाएगी, आपको समझ में भी नहीं आएगा। यहाँ पे लाइफ टाइम हाई से अगर आप देखेंगे तो ऑलरेडी जो life time high Nifty bank Nifty में लगा था तिरपन हजार तीन सौ पचास के आसपास का, वहां से ऑलमोस्ट हम लोग पच्चीस सौ बहत्तर पॉइंट की करेक्शन ले चुके हैं। तो आप समझ रहे हैं, आपको समझ में भी नहीं आया कि कब बैंक nifty 2500 पॉइंट गिर गया। आपने शायद पुट में कुछ कमाया भी नहीं, लेकिन मार्केट यहाँ पे धीरे धीरे time wise price wise correction में आ चुकी है। अब ये 2500 पॉइंट गिरने के बाद क्या और गिरने की जगह है? बिल्कुल है। जब तक ये अपने प्रीवियस डे क्लोजिंग के नीचे क्लोज करता है, ध्यान से सुनिए, जब तक बैंक nifty अपने प्रीवियस डे क्लोजिंग से नीचे नीचे क्लोज करेगी तब तक ये प्राइस एक्शन जो है चेंज नहीं होगा। एंड मेरे को ये लगता है कि slowly and steadily Nifty will also cap catch up. I won't be surprised अगर यहाँ से nifty एटलीस्ट हजार से पंद्रह सौ पॉइंट की एक करेक्शन आपको दिखा दे, तब तक बैंक nifty भी और ढाई तीन हजार पॉइंट गिर जाए, तो एक्यूमुलेटेड एक दस बारह परसेंट की करेक्शन आपको दोनों इंडाइसिस में देखने को मिल जाएगा। पंद्रह ना भी हो तो एटलीस्ट आठ से दस परसेंट की करेक्शन ऑलवेज देखिए, जब भी तीस चालीस परसेंट मार्केट बढ़ती है तब वहां से मिनिमम आपको करेक्शन एक्सपेक्ट करके चलना पड़ता है दस से पंद्रह परसेंट, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे nifty को अगर आप देखेंगे तो डेली चार्ट्स पे अगर मैं आपको बताऊं तो nifty का ये जो अठारह हजार का जो लेवल था nifty का, देखिए फिबोनाची मैं आपको करके दिखा देता हूं। चलिए लास्ट मार्च पे चलते हैं और सोलह हजार आठ सौ का यहाँ पे लो पकड़ते हैं, ठीक है। nifty का यहाँ पे जो है सोलह हजार आठ सौ का लो पकड़ते हैं एंड उसको कनेक्ट करते हैं हम लोग चौबीस हजार आठ सौ पचास के रेंज के साथ। तो यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है कि अभी तक 0.236 परसेंट की भी करेक्शन मार्केट में नहीं आई है। तो इसका मतलब समझ रहे हैं कि मार्केट जो है अभी भी नीचे इसका जगह है नीचे जाने के लिए। जस्ट The reason is liquidity इतना ज़्यादा है, लोगों में बायसनेस पॉजिटिव साइड में इतना ज़्यादा है। आज मैं बैंक nifty का प्राइस एक्शन देख रहा था स्टार्टिंग से, लोग यही उम्मीद में, खास करके रिटेलर्स यही उम्मीद में आज बैठे थे कि कब एक रिकवरी आएगी। मार्केट गिर रही, आपको लग रहा है कब ऐसा कैंडल बनेगा, कब ऐसे मार्केट जाएगी, लेकिन मार्केट आपको सीधा सीधा यहाँ पे नीचे price action, trending price action के साथ बैंक nifty 2% गिर गई। लेकिन आपने हर एक फॉल पे यहाँ पे जो है कॉल बाई करके आपने पैसा खो दिया। अगर आपने छोटा प्रॉफिट बुक नहीं किया तो डेफिनेटली आपका पैसा खो गया है, जीरो कर दिया आपने आज अकाउंट। तो रिटेलर का ये जो बायसनेस है, कुछ महीनों से, कुछ सालों से मार्केट मुझे मालूम है कि ऐसे ही चल रहा है। एक बार नीचे आती है तो एकदम करेक्शन बहुत मजबूत आके एकदम डे हाई पे मार्केट क्लोज कर रही है। लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि मार्केट का जो साइकिल है, मार्केट का जो साइकिल ये चेंज होते रहता है। जब भी मार्केट में ऐसा डायरेक्शनल आपको मोमेंटम दिखे, समझ जाइए कि कोई स्मार्ट मनी है जो हर एक भाव पे उसको बेचना है, तो उसका मतलब आगे कुछ खराब न्यूज जो है वो आने वाली है उस पर्टिकुलर सेक्टर में, उस पर्टिकुलर इंडेक्स में या फिर उस पर्टिकुलर स्टॉक में। तो do not catch a falling knife, this is the learning from today's market. जो बिगिनर है उनके लिए खास करके do not try to catch a falling knife. मुझे मालूम है आज बिगिनर कैसे ट्रेड किए, हर एक फॉल पे बिगिनर को आज कॉल ऑप्शन लेना था एंड जब भी आप कॉल ऑप्शन लिए होंगे उसका 50-60% वैल्यू 5-10 मिनट में डीके हो चुका होगा, 100%। यही आज बिगिनर्स का कहानी था। तो आज का लर्निंग नोट डाउन करके रखिए कि never try to catch a falling knife. Market ऐसे ट्रेंडिंग करके आपका सारा कैपिटल खा जाती है, आप रिवर्सल के चक्कर में इंतजार करते रहते हैं, बाजार यहाँ पे जो है आपका पूरा अकाउंट ब्लो कर देती है। सो, आज का बाजार का प्राइस एक्शन देख के ये समझ में आ रहा है कि जल्दी ही Nifty is going to catch up. And यहाँ से देखिए, जैसा मैंने आपको अभी फिबोनाची रिट्रेसमेंट करके दिखाया, 16,800 से अगर आप इसको कनेक्ट करते last year of March, March में 2023 में जब nifty का बॉटम लगा था 16,800 का, तब सब कुछ खराब लग रहा था, लग रहा था कि जून के महीने का जो लो था 15,100 वो भी जल्दी आने वाला है। एंड वहां से मार्केट देखिए रफली, मैं यहाँ से कैलकुलेट करना चाहूंगा कि मार्केट कितना वहां से चढ़ा है। एंड टोटल गेन मार्केट का जो है 47%, can you believe it, 47%, 8000 point Nifty चढ़ी है लास्ट मार्च से लेके अभी जुलाई तक। डेढ़ साल भी नहीं हुआ है, मार्केट ने 50% के आसपास का रिटर्न आपको दे दिया है। अभी भी आपको लगता है कि 27,000 जाएगी, 30,000 जाएगी, 40,000 जाएगी। देखिए ये सब लेवल्स जो है ये भ्रम है, छल्म है। यहाँ पे जो है मार्केट में आपको ड्रैग किया जाता है, खास करके टीवी चैनल वाले आपको ललचाते हैं। TECHNICAL ANALYSIS आप खुद करके देखिए, ट्रेडिंग व्यू ऐप फ्री है, जो भी चीज़ें मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ ये सारे चीज़ें फ्री है। तो थोड़ा अपना दिमाग लगाइए, टीवी वाले को जो भी उन लोगों को भौंकना है भौंकने दीजिए, कोई बात नहीं। वो आज बोलेंगे, कल बोलेंगे, परसों आके बोलेंगे नहीं लेना था, बहुत ज़्यादा वैल्यूएशन था सब चीज़ों का, आ, मार्केट गिर गई, अभी इंतज़ार करो, निचले लेवल्स पे बॉटम बनेगा तो लेंगे। तो ये टीवी वाले जो है ये मिसगाइड करते हैं। तब तक मार्केट का जो छल्म होता है ना, मार्केट आपको जब तक आप मार्केट में गिव अप करके शॉर्ट करना बंद नहीं कर दोगे तब तक मार्केट आपको ऊपर ऊपर खींचते लेके जाएगी। जब आप गिव अप कर देंगे, जैसे 24,800 पे लोगों ने गिव अप कर दिया, लोगों को लगा अरे क्या होगा मार्केट को शॉर्ट करके, ये तो 25,000 जाने वाली है। आपने देखा 25,000 तो नहीं, लेकिन कल 24,000 जरूर मार्केट आ गया था। तो ये मार्केट की खासियत है, ये तब तक आपको घसीटेगी जब तक आपको ये बिलीव नहीं हो जाता कि मार्केट अभी यहाँ से उठ नहीं सकती है ऊपर, तब तक आपको यहाँ पे घसीटा जाएगा। देखिए ये मार्केट को कब से घसीट रहे थे, नवंबर 2022 से 18,800 से घसीट घसीट के मार्केट को लेके आए 16,800 पे, 2000 पॉइंट गायब कर दिया 5 महीने में। आपको लगा चलो फिर 15,000 आने वाला है, तैयारी कर लो। पुट ऑप्शन लोग यहाँ पे खरीदने लगे, रिटेलर्स मोस्टली बियरिश हो गए। मार्केट को डेढ़ साल के अंदर 8000 पॉइंट रफली 50% खींच लिया गया ऊपर। ठीक है, तो ये होता है मार्केट का छल्म। तो जहाँ पे आपको लगे कि एकदम से आपने गिव अप कर दिया है, शॉर्ट कर करके आप थक चुके हो, सारा कैपिटल आपने खत्म कर दिया है, एग्जैक्टली आप देखिएगा वहीं से टॉप बन के वहीं से मार्केट यू टर्न लेना स्टार्ट कर दिया। I won't be surprise, मैं तो ये भी बोल रहा हूँ आई वोंट बी सरप्राइज अगर मार्केट यहाँ से ये जो पहला जो टारगेट है ना मार्केट का रिट्रेसमेंट का 0.236, उसके बाद जो नेक्स्ट टारगेट है 0.382 एंड 50% इसका जो रिट्रेसमेंट है। देखिए ऐसा नहीं कि मार्केट एक तरफा जाएगी ऊपर, मार्केट ऊपर भी जाएगी नीचे भी आएगी, लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि आप कहाँ पे एंट्री कर रहे हैं, आप कहाँ पे एग्जिट कर रहे हैं। आई वोंट बी सरप्राइज अगर ऐसा कुछ बन जाता है आने वाले 4 से 5 महीने के अंदर। मेरे यहाँ पे कैलकुलेशन में तो अक्टूबर नवंबर में ऐसा एक व्यू आ रहा है। नवंबर को याद रखिए अमेरिका में इलेक्शन भी है। सो, हमेशा मार्केट में स्टे ग्राउंडेड, स्टे कॉशियस। मुझे मालूम है मार्केट अभी रैशनल नहीं है, लेकिन आपको यूफोरिक नहीं रहना है बाजार में। आप कंफर्टेबल नहीं है मत लीजिए ट्रेड, लेकिन कहीं पे भी एंट्री करके पैसा अपना मत खोइए। सिंपल सा लर्निंग है। जैसा आज बैंक nifty ट्रेंडिंग था, बैंक nifty ने आज किसी को मौका ही नहीं दिया कॉल में कमाने के लिए। 100% मैं श्योर हूँ जब तक ये रैली आई सेकेंड हाफ में आपके पास पैसा ही नहीं बचा होगा, क्योंकि आपने यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे कॉल ऑप्शन ले लेके आपने सारे जगह पे आपने लॉस कर लिया। इनफैक्ट यहाँ से भी मार्केट को घसीट के पचास हज़ार साढ़े साढ़े सात सौ सात सौ अस्सी के रेंज पे लेके आए। तो कितना इंसान कितना स्टॉप लॉस लेगा? यहाँ पे आपका एसएल लग गया, यहाँ पे लग गया, यहाँ पे लग गया, तीन एस एल चार एस एल पाँच एस एल छः एस एल दिन का हो गया ना बाबा? छः एस एल आपने ले लिया और कितना लेंगे आप? तो मार्केट आपको घसीट के नीचे लेके आई। आपको लग ही गया होगा कि मार्केट पचास हज़ार आने वाली है। यहीं से मार्केट ने यूटर्न ले लिया। कितने परसेंट का यूटर्न है? रफली यहाँ पे जो है 700 परसेंट का यूटर्न सात सौ पॉइंट का यूटर्न आज बैंक nifty में ले लिया। कितना पॉइंट्स होता है मालूम है? मतलब आपने अगर पचास इक्यावन हज़ार का अगर आपने कॉल लिया होता सत्तर पे तो उसका आज हाई लगा पाँच सौ के आसपास। सेवेंटी सेवन का कॉल ऑप्शन फाइव हंड्रेड का हाई लगा है। चार्ट जाके चेक कर लीजिए। ठीक है तो ये होता है बाज़ार का छल। तो जब तक आपको लगे कि मंदी आने वाली, देखिए अभी न्यूज़ चैनल में चारों तरफ़ अभी मंदी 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 लोग चिल्ला रही है। जिधर भी न्यूज़ आप खोल के देखेंगे, सब लोग आपको डरा रहे हैं, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। देखिए nifty में कुछ हो रहा है, नहीं हो रहा है। अब कल को ये लोग सब आके बोल देंगे कि अरे यहाँ से तो पच्चीस हज़ार है, पच्चीस हज़ार है, बाई कर लो, अपॉर्चुनिटी और नहीं मिलेगा, ट्रेन छूट गई है। आप एकदम ज़ोर ज़बरदस्ती भाग के ट्रेन पकड़ने की चेष्टा करेंगे, वहीं से आपको कूट दिया जाएगा। And I am very sure ये होने वाला है। आप मार्क करके रख दीजिए, वीडियो का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके इसका स्क्रीनशॉट मेरे टेलीग्राम पे भेज दीजिए कि सर आपने ये बताया था 24 जुलाई के दिन जब मार्केट 24,400 पे थी तब आपने वार्निंग दिया था कि आने वाले चार से पाँच महीने के अंदर मार्केट जो है बीस हज़ार के आसपास आने वाली है। एंड मैं इसलिए कॉन्फिडेंस हूँ क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो एक गैप छोड़ा है मार्केट ने बीस हज़ार दो सौ से लेके बीस हज़ार साढ़े पाँच सौ के रेंज में ये ढाई सौ पॉइंट का गैप अभी तक मार्केट ने फिल किया नहीं है। सेकेंड मार्केट ऑलरेडी टॉप पे है, यहाँ से करेक्शन लेती है तो पहला इसका 0.236 का रिट्रेसमेंट ड्यू है दैट इज अराउंड 23,000। ये करेक्शन पूरा करके नीचे आती है मार्केट तो सीधा फोर्थ जून के दिन जो आपको एक ट्रेलर दिखाया गया था उसका मेन पिक्चर अभी आना बाकी है बॉस। तो मैं I am very much confident enough बाजार जिस लेवल पे अभी है वहाँ से आने वाले पाँच से छः महीने के अंदर चार जून का लोग वो तोड़ के और भी नीचे आने वाली है। मिला लीजिएगा छः महीने बाद इसी चैनल पे आप कमेंट करिएगा आके, क्योंकि मैं तो यहाँ पे इस चैनल पे डेली लाइव आता हूँ बॉस, मेरा डेली का है। तो ज़रूर आप इस बात को आ, एकदम से मैच कर लीजिएगा। ये जो गैप है ये भी फिल होगा।
एंड मार्केट का जो रिट्रेसमेंट ड्यू है ये भी मार्केट रिट्रेस करके एटलीस्ट 20,000 एंड 19,900, ये मेरा इस साल के अंदर का टारगेट है। आने वाला चार से पाँच महीना जितना भी महीना बाकी है, अभी रफली पाँच महीना बाकी है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर एंड होने में, इस साल के अंदर अंदर एंड इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर अंदर, मतलब 2025 का मार्च के अंदर मार्केट करेक्ट होगी, करेक्शन आएगा बॉस। एंड ये रफली कितना पॉइंट्स होता है टॉप से, देखिए 50% हम लोग चढ़े हैं, ठीक है। तो 50% चढ़ने के बाद मुझे 20% करेक्ट होने में क्या दिक्कत है? यही तो होती है ना, मतलब हेल्दी करेक्शन तो यही होती है। मार्केट ने अगर एक तरफा रैली, मार्केट अगर ऊपर के साइड में एक तरफा मार्केट ने रैली किया है तो मार्केट को एक तरफा करेक्शन भी लेना पड़ेगा। पचास परसेंट का करेक्शन ना हो, एटलीस्ट बीस परसेंट का, ठीक है। तो मेरा कैलकुलेशन एनालिसिस ये बताती है एंड ये मेरा पर्सनल व्यू है मार्केट के बारे में। इससे रिलेटेड कोई भी पोजीशन अपना मत बनाइए। कुछ लोग मुझे मालूम है कि मेरे साथ दिसंबर गैंग में शामिल है, दिसंबर पुट्स जो है मेरे साथ होल्ड कर रहे हैं, रोज रोज अपडेट भी शेयर करते हैं, very good. But always know that मैं जितना कैपिटल लगाया हूँ दिसंबर पुट्स में, that is my liquid money cash in bank. तो वो अगर चला भी जाएगा मुझे कुछ परवाह नहीं है। तो उतना ही पैसा लगाइए जितना जाने में, खोने में, हीरो जीरो करने में आपको कोई फर्क पड़ता नहीं हो। एक्स्ट्रा लेवरेज लेके जोश जोश में एकदम से पूरा पोर्टफोलियो बेच के मत लगा दीजिए दिसंबर पुट्स में, ठीक है। तो ये nifty का पूरा बाय एंड लार्ज एनालिसिस था। अभी आते हैं कल के बैंक nifty के लेवल्स पे। देखिए कल बैंक nifty के लिए दो लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहला लेवल है इक्यावन हज़ार पाँच सौ, जहाँ पे मल्टीपल टाइम आज इसने बैंक nifty ने रेजिस्टेंस फेस किया है। तो पहले इसका बावन हज़ार का रेजिस्टेंस था, अभी फिफ्टी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड इसका रेजिस्टेंस हो चुका है। इसके ऊपर ये सस्टेन करना स्टार्ट करेगी तभी बैंक nifty में एक बाउंस बैक आएगा, जो ऊपर में इक्यावन हज़ार सात सौ, साढ़े आठ सौ, बावन हज़ार तक एक बार लेके जा सकती है। बावन हज़ार being the major major resistance area. On the down side simple है, इस लेवल के आसपास इसका फिफ्टी परसेंट रिट्रेसमेंट के आसपास कहीं ना कहीं आपको देखना है। इक्यावन हज़ार दो सौ के आसपास का रेंज है। ये ब्रेक करती है तो पहला टारगेट आपका इक्यावन हज़ार का बन जाएगा। Fifty one thousand is the crucial support as of now. आज कुछ पुट राइटिंग भी हुई है, ओपन इंटरेस्ट में थर्टी फर्स्ट जुलाई का देख रहा था, फिफ्टी वन थाउजेंड के आसपास काफ़ी अच्छा यहाँ पे OI बिल्डअप है बैंक nifty के डेटा में। एंड uh, ये देखिए यहाँ पे बिल्ड हुई है आज, ओपन इंटरेस्ट अठारह परसेंट से बढ़ा है, इक्यावन एक सौ पे छः सौ परसेंट, इक्यावन दो सौ पे चेंज इन OI चार सौ परसेंट, तीन सौ, तो काफ़ी अच्छा पुट राइटिंग जो है निचले लेवल्स पे आज हुई है। एंड कॉल राइटिंग में भी आज कॉल राइटर्स ने भी ऐड किया पोजीशन, ये भी पीछे क्यों रहेंगे जब मार्केट का ट्रेंड बेरिश है। तो इन लोगों ने भी इक्यावन तीन सौ पे राइटिंग करी है, इक्यावन चार सौ पे है, पाँच सौ पे, कॉन्ट्रैक्ट है। मेजरली इसका राइटिंग जो है हर एक स्ट्राइक प्राइस पे कॉल राइटर्स का भरा पड़ा है। एंड पुट राइटर्स ने थोड़ा आज दम दिखा के इक्यावन हज़ार एंड इक्यावन पाँच सौ के आसपास थोड़ी बहुत राइटिंग ये पाँच सौ पॉइंट के स्ट्राइक प्राइस के आसपास करी है। तो मेरे हिसाब से सपोर्ट अभी के लिए इक्यावन हज़ार के आसपास बनेगा। इक्यावन हज़ार के नीचे अगर मार्केट सस्टेन करती है तो पचास हज़ार सात सौ पचास आज का डे लो एंड fifty thousand seven fifty के नीचे फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो मेरा कल का लेवल था फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड को ये क्रॉस करके नीचे आ जाती है तो सीधा सीधा पचास हज़ार तक की यात्रा बैंक nifty में स्टार्ट हो जाएगी। एंड ध्यान रखिए nifty की मंथली एक्सपायरी है तो हो सकता है थोड़ा बैंक nifty बैकफुट पे हो, nifty ज़्यादा गिरे। I am not bullish in the market any more. Yes, intraday price action अलग होते हैं। इंट्राडे में जहाँ पे आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी, जहाँ पे थीटा स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटी दिखे हम लोग प्ले कर लेते। जैसे आज भी Premium COMMUNITY में आज भी हम लोगों ने जो है प्ले करा है। एंड nifty का कॉल ऑप्शन जो है यहाँ पे देखते ही देखते एट्टी सेवन रुपीज़ से वन फोर्टी चली गई। तो yes, will get all this opportunity intraday में, लेकिन मेरा by and large view market में बुलिश नहीं है। मार्केट ने टॉप बना दिया है, मैं हर बार एक ही बात बोल रहा हूँ, मार्केट ने टॉप बना दिया है, चाहे आप ये माने चाहे नहीं माने। पच्चीस हज़ार का जो अभी भी सपना देख रहे हैं मत देखिए, तकलीफ बहुत आएगी। पच्चीस हज़ार अगर आ, आ भी जाएगी आपके पोर्टफोलियो में कुछ खास चेंजेस होगा नहीं, ठीक है। सबके पोर्टफोलियो रेट थे जब चौबीस आठ सौ पचास पे मार्केट थी, तो पच्चीस हज़ार भी आ जाएगा डेढ़ सौ पॉइंट और ऊपर, तो आपका पोर्टफोलियो में क्या फ़र्क आ जाएगा। तो थोड़ा यहाँ पे जो है रियलिटी के साथ मार्केट को अप्रोच करिए। अगर आप लॉन्ग साइड पे है तो प्रोडक्टिव पुट्स हाथ पे रखिए, हेजिंग करके चलिए, क्योंकि किसी भी वक्त ही एक्सीडेंट हो जाएगा बजट के कारण हो। देखिए बजट को समझने भी अभी धीरे धीरे बहुत टाइम लगेगा। जो बजट का डेंट है वो एक दिन में पूरा होगा नहीं। बजट का जो डेंट होता है वो लॉन्ग टर्म का पेन होता है। तो जिस तरीके से कल डेंट किया गया कैपिटल मार्केट्स में, वो एल टी सी जी बढ़ा के हो, short term capital gains increase करके हो या फिर एस टी टी इंक्रीज करके हो, मार्केट को चोट पहुंचाई गई है। तो मेरे हिसाब से ये फॉरेन फ्लोज को इनवाइट करने का बजट तो नहीं था। कोई भी फॉरेन इंस्टीट्यूशन ये नहीं चाहेगी कि उसका पैसा बीस परसेंट के टैक्स पे आ, जो है उसका पैसा बढ़े। उल्टा अभी रूपी भी और अगर मान लीजिए थोड़ा और मजबूत हो जाता है, एक इक्यासी अस्सी पे आ जाती है, तो उधर भी आप बीस परसेंट खो देंगे एंड रूपी डॉलर टर्म्स में भी आप पैसा खो देंगे। तो थोड़ा रिस्की बेट है अभी लॉन्ग करने का बेट, इसलिए जो है एफ आई एस अभी बेच रहे हैं मार्केट में। मेरे हिसाब से एफ आई एस का इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन अस्सी परसेंट पे है तो बेचने में भी कंफर्ट रहेगा उन लोगों को। तो लॉन्ग पोजीशंस में फंसिए मत, जब भी उछाल आए उसमें निकल जाइए कीजिए, जब भी एक बाउंस बैक मिले वहाँ पे एग्जिट किए कीजिए वहाँ पे, एंड निचले लेवल्स पे जो है सपोर्ट पे शॉर्ट मत कीजिए, जब भी बाउंस बैक आए सेल ऑन राइज का स्ट्रैटेजी मार्केट में अपनाइए। तो बैंक nifty का ये एनालिसिस था कल के लिए। आप आते हैं यहाँ पे कुछ चुनिंदा स्टॉक्स में से हीट मैप में देखते हैं कल के लिए कौन सा स्टॉक प्रेफरेबल है। देखिए H D F C life already Nifty का टॉप गेनर है, तो कल के लिए दोबारा से नहीं पिक करेंगे। तो कल के लिए जो स्टॉक नज़र आ रहा है वो है पीवीआर आइनॉक्स। इसको वॉच लिस्ट में डालिए। मैंने अपने करियर में दो तीन स्टॉक्स में पैसा कमाया इनिशियली इंट्राडे ट्रेडिंग जब से मैंने स्टार्ट करी 2015-16 से। पीवीआर आइनॉक्स, पीवीआर तब नाम हुआ करता था, आइनॉक्स तो दूसरा स्टॉक हुआ करता था, बाद में इसका मर्जर हुआ। तो पीवीआर, टाटा स्टील, यूपीएल ये सारे काफ़ी फेवरेट काउंटर हुआ करते थे। बजाज फाइनेंस, फिर यहाँ पे टीवीएस मोटर्स, ये सारे फेवरेट हुआ करते थे। बर्जर पेंट्स, एशियन पेंट्स, ये सब में काफ़ी अच्छा पैसा बनाया था तब इंट्राडे में। तो पीवीआर आइनॉक्स उनमें से एक ही स्टॉक है, तो मेरे को लगता है ये थोड़ा अंडररेटेड है स्टॉक, बाजार के वैल्यूएशंस के हिसाब से थोड़ा अंडर वैल्यूड है। धीरे धीरे स्टॉक में जो है स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी अपॉर्चुनिटी बन रही है, तो उसके लिए भी हम लोग ग्रुप में जो है इसका अपडेट शेयर करेंगे। फिलहाल कल के इंट्राडे के लिए आते हैं, इसको वॉच लिस्ट में जरूर डालिएगा। इंट्राडे के लिए देखिए कल के लिए मेजर लेवल इसमें है फोर्टीन हंड्रेड नाइन्टी फाइव के आसपास। फिफ्टीन हंड्रेड को ये पार करेगी तो ऊपर में पंद्रह सौ बारह के आसपास रेजिस्टेंस है। पंद्रह सौ बारह के बाद सीधा पंद्रह सौ चौबीस, पंद्रह सौ बीस, fifteen thirty. On the down side fifteen hundred, fourteen hundred eighty five is the major level. Fourteen eighty five के नीचे नीचे ट्रेड करने लगे तो फोर्टीन एट्टी के आसपास शॉर्ट सेल कर सकते हैं। फोर्टीन सेवेंटी थ्री का सपोर्ट, फोर्टीन सिक्सटी थ्री का दूसरा, तीसरा सपोर्ट इसमें रहेगा फोर्टीन फिफ्टी के आसपास। तो पीवीआर आइनॉक्स में मेरे हिसाब से कल एक अपसाइड का व्यू यहाँ पे लेके कामकाज कर सकते हैं, लेकिन डाउन साइड के लेवल्स को भी मत भूलिएगा। डाउन साइड जैसे ही इसमें चौदह सौ अस्सी ब्रेक हो जाए तो इसमें शॉर्ट का भी अपॉर्चुनिटी बनेगा। तो दोनों साइड के लेवल्स आपको मैंने बता दिए कल इंट्राडे ट्रेड के लिए। तो पीवीआर आइनॉक्स को जरूर अपने वॉच लिस्ट में डाल दीजिए। सेकेंड स्टॉक है टेक महिंद्रा। देखिए रिजल्ट है कल, कल इसके फाइनेंशियल रिजल्ट आने वाले Q one of F Y twenty five.
तो क्वार्टर वन का रिजल्ट आएगा टेक महिंद्रा उसके पहले ही तीन परसेंट ऊपर। तो मेरे को लग रहा है कि ये जो अपसाइड है रिजल्ट से पहले जब भी स्टॉक एक बार अपसाइड ले लेती है तो इसका मतलब ये है कि रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा एकदम दमदार आने वाले हैं, या फिर फंसाने के लिए इसको ऊपर काटने के लिए लेके जा रहे हैं। तो दो ही का मतलब होता है इसका। तो कल के लिए मेजरली ध्यान रखिए 1540 का लेवल, 1540 के ऊपर टेक महिंद्रा में अच्छी खासी अपसाइड आपको देखने को मिलेगी। सपोर्ट इसका नीचे में रहेगा 1529 के आसपास, ऊपर में रेजिस्टेंस पंद्रह सौ चौवन से लेके 1570, 75 एंड 1600 तक के लेवल्स बनेंगे। नीचे 1529 के नीचे आपका केडीबीटी पॉइंट रहेगा, यही आपका लॉन्ग का स्टॉप लॉस एंड शॉर्ट करने का लेवल एंड ट्रिगर रहेगा। 1529 के नीचे 1515, 1520, 1510 एंड इवेंचुअली 1490 तक का जर्नी इसमें पॉसिबल हो सकता है। तो आज रिजल्ट से पहले ये चला है, अभी कल रिजल्ट कुछ सरप्राइज रिजल्ट में आ जाते हैं तो मतलब नेगेटिव साइड पे सरप्राइज आ जाते हैं, तो जैसे चला है वैसे ही ये नीचे भी आ जाएगा। और ऑलरेडी हम लोग नैस्डैक में, डाउ जोन्स में काफ़ी नेगेटिविटी देख रहे हैं, तो थोड़ा यहाँ पे जो है व्यू कॉशियस ही है आईटी स्टॉक्स में, ठीक है। तीसरा स्टॉक कल के लिए सेल साइड का रहेगा। कल सीमेंट में मेरे को थोड़ा यहाँ पे जो है जिस तरीके से अल्ट्राटेक गिर रहा है, जिस तरीके से एसीसी गिर रहा है, तो एसीसी में थोड़ा नेगेटिव बायस लेके ही कामकाज करना है, लेकिन इसका लेवल इंपॉर्टेंट है 2612। 2612 ये जो लेवल है इसके नीचे ही बाय एंड लार्ज आपको शॉर्ट सेल करके चलना है। 2612 का लेवल अगर इसमें क्रॉस हो जाए ऑन द डाउन साइड तो छब्बीस सौ, पच्चीस सौ नब्बे, पच्चीस सौ अस्सी काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट। कल जो पैनिक लो लगा 2550 के आसपास, ये आपका शॉर्ट टर्म का टारगेट रह सकता है। On the upside KTBT point will be 2630। तो 2630 जब तक ये पार करके टिकता नहीं है, लॉन्ग साइड पे कुछ अपॉर्चुनिटी नहीं बनेगी। 2630 पार करके ये टिकेगी तो 2640, 2650, 2670 तक के टारगेट्स आपको अपसाइड में देखने को मिल सकते हैं। अदरवाइज मेरा बाय एंड लार्ज सीमेंट में थोड़ा व्यू प्रॉफिट बुकिंग का है, ऊपर से एक बार ये नीचे सपोर्ट टेस्ट करने वापस आ सकता है, ठीक है। तो तीनों स्टॉक मैंने बता दिया, एसीसी, टेक महिंद्रा एंड तीन स्टॉक का मैंने आपको व्यू शेयर कर दिया है। तो कल के लिए PVR Inox, PVR Inox, ACC and Tech Mahindra तीनों स्टॉक्स कल वॉच लिस्ट पे जरूर डालिएगा। लेवल्स दोनों साइड के शेयर कर दिए, जिधर भी ये ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट करेगी उधर प्ले कर लीजिए, पैसा बन जाएगा। चलिए nifty में आते हैं। nifty की एक्सपायरी है तो आपको मैंने फिबोनाची ड्रॉ करके दिखा दिया, थोड़ा इसमें ज्ञान थ्योरी भी इंक्लूड कर दिया जाए क्या, ज्ञान थ्योरी इंक्लूड कर देते चलिए। ज्ञान स्क्वायर फिक्स्ड, वही मार्च का लो, एक सेकेंड, GANN FAN करते हैं। गैन फिक्स करूँगा तो अभी बहुत कुछ इसमें सिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए एंगल क्रिएट हो रहा है इसमें, एंगल एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। इसको हम लोगों ने क्या किया है ना, मार्च 2023 का जो लो था उसको कनेक्ट किया है जुलाई 2024 हाई के साथ। अभी एंगल तो देखिए इसमें काफ़ी एंगल इसमें मैच नहीं कर रहा है, जिस तरीके से एंगल फॉर्मेशन है इसमें एंगल मैच नहीं कर रहा है। आ, तो मेरे हिसाब से 21% का एंगल इसमें कोई व्यू मायने नहीं रखता है, वन इज टू वन है, लेकिन 21% को हम लोग इसमें कंसिडर नहीं करेंगे। तो थोड़ा शॉर्टर टाइम फ्रेम पे आते हैं, चलिए GANN FAN का यूज़ करते हैं, लेकिन थोड़ा शॉर्टर टाइम फ्रेम पे, अदरवाइज बहुत सारे फॉर्मूले बहुत सारे चीज़ें इस पर अप्लाई करके फिर समझाना पड़ेगा। चलिए जुलाई, जून महीने के लोस को ही लेते हैं। जून महीने का जो लो था, ठीक है, जून जून लोस के साथ जुलाई हाइस को कनेक्ट करते हैं। एंड कनेक्ट करने के बाद ये समझ में आ रहा है कि वन इज टू वन एक स्टीप एंगल है, तो पहले ट्रेंड एंगल को इसके साथ कनेक्ट करेंगे। ये कल के लिए मंथली एक्सपायरी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको समझाने की चेष्टा कर रहा हूँ। ये साठ डिग्री है, साठ डिग्री को कंसिडर नहीं करते हैं, मिनिमम पैंतालीस डिग्री कंसिडर करते हैं। तो बावन डिग्री यहाँ पे देखिए बीच में ये कहीं ना कहीं एंगल पे आ रही है। तो मेरे हिसाब से जिस तरीके का ये चार्ट स्ट्रक्चर है, बावन डिग्री से भी काम नहीं बनेगा, ठीक है। पैंतालीस डिग्री पे एंगल रखते हैं तो काफ़ी स्टीप एंगल है ना। ये कहने का मतलब ये है, देखिए पैंतालीस डिग्री या फिर उसके ऊपर है मार्केट तो ये काफ़ी अच्छा वर्क करती है। तो सिक्सटी डिग्री पे आ रही है, तो ये काफ़ी स्टीप एंगल है। एंगल जितना स्टीप होता है according to Gann theory reversal भी उतना तेज आता है। तो मेरे हिसाब से जिस तरीके से ये पॉइज्ड है चार्ट, अगर मैं इसको थोड़ा और इंक्रीज करूँ तो I guess ये काम बन जाएगा, ठीक है। सिक्सटी डिग्री सही है, फोर्टी फाइव डिग्री, चलिए जस्टिफाई करना पड़ा इसका थोड़ा एडजस्टमेंट करके चार्ट्स पे, ठीक है। आप इसको 45 डिग्री या फिर थोड़ा छोटा करके इसको 60 डिग्री भी कंसिडर कर सकते हैं। Anything above 45 degree I am happy to analyse. तो जिस तरीके से nifty का चार्ट स्ट्रक्चर पॉइज्ड है 45 डिग्री एंगल से ये काफ़ी पहले ही दम तोड़ चुका है एंड वहाँ से जो है काफ़ी नीचे नीचे आने के लिए ये तैयार हो रही है। काफ़ी स्लोली आएगी, नीचे आएगी लेकिन काफ़ी धीरे धीरे आएगी, आपको समझ में नहीं आएगा, पुट का Premium भी नहीं भरेगा ना, आप शॉर्ट करके पैसा कमा पाओगे, लॉन्ग में आपका पैसा बनेगा। तो मार्केट ऐसे धीरे धीरे काटेगी, मतलब जो हलाल करना बोलते हैं ना, एकदम धीरे धीरे हलाल करने की तरह ये मार्केट अभी आपको काटेगी।
24,400 ये लेवल कल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आज का डे लो 24,305 ये काफ़ी अच्छा सपोर्ट का काम करेगा। 24,400 कल के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये लेवल है 24,400 ऑन the down side. Market को अगर फर्दर ब्रेक करके आज का डे लो ब्रेक करके नीचे आना ही है तो 24,400 के नीचे कल मार्केट को टिकना पड़ेगा 15 मिनट। मार्केट जहाँ पे खुले जितना देर सस्टेन करे कोई देखने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना ध्यान रखिए 24,400 के नीचे जब ये सस्टेन करने लगे 15 मिनट यानी कि 5 मिनट का तीन कैंडल, तो कल मंथली एक्सपायरी इतना पेनफुल होगी, इतना पेनफुल होगी, कल बुल्स जिंदगी भर के लिए याद रखेंगे कि क्या एक्सपायरी देखा था हम लोगों ने। जहां से माल बाय किया वहीं से मार्केट गिर गई। जैसा आज बैंक nifty में हुआ ना, वो छोटा सा ट्रेलर था। कल अगर मार्केट आज का डे लो तोड़ देती है एंड कल का जो पैनिक लो है चौबीस हजार सतहत्तर का, वो अगर बाजार कल तोड़ देती है, इतना पेनफुल होगा एक्सपायरी, बुल्स सोच भी नहीं सकते यहाँ पे। ठीक है, तो ये जस्ट मैं एक मैं बता दिया आपको, इसके ऊपर ज़्यादा डिटेल्स में नहीं बताएंगे, क्लाइंट्स को कल व्यू मिल जाएगा। तो 24,400 के नीचे मेजरली वीक होना स्टार्ट हो जाएंगे हम लोग। नीचे में चौबीस हज़ार तीन सौ आज का डे लो एंड आज का अगर डेली कैंडल देखेंगे ना तो ये स्पिनिंग टॉप जैसा बना हुआ है, एक डोजी, एक ड्रैगन फ्लाई डोजी जैसा बना हुआ है आफ्टर अ हैंगिंग मैन। अब ये हैंगिंग मैन है, ये कंफर्म कैसे हो गया? ये हैंगिंग मैन है, ये कंफर्म इसलिए हो गया क्योंकि आज कोई बुलिश एंगल्फिंग कैंडल बनी नहीं है। अगर आज ग्रीन कैंडल बन के इसके ऊपर की क्लोजिंग आ जाती तो हम लोग आराम से बोल सकते थे ये हैंगिंग मैन नहीं है, लेकिन ये हैंगिंग मैन है, ये कंफर्म हो गया कल का कैंडल। आज का जो ड्रैगन फ्लाई डोजी आई है इससे ये कंफर्म हो जाती है। प्राइस एक्शन आज का नीचे है, क्लोजिंग कल के डे लो से नीचे आई है, तो मल्टीपल क्राइटेरिया होता है चार्ट एनालिसिस का, TECHNICAL ANALYSIS का। तो आज का candle spinning top, dragon fly doji, कल का कैंडल हैंगिंग मैन, उसके पहले फ्राइडे को बियरिश एंगल्फिंग, ठीक है। तो ये सारे कैंडल्स जो है धीरे धीरे माहौल बनाने का बियरिश साइड का आगाज हो चुका है, ये आपको सिग्नल दे रहे हैं। अब इसको कैसे आप प्ले करेंगे, कौन से एक्सपायरी को चूज करेंगे, उसके ऊपर डिपेंड करेगा आप प्रॉफिट कितना कमाएंगे। तो जो भी मैं चीजें बता रहा हूँ वो डेली चार्ट्स के ऊपर बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये मैं पोजिशनल व्यू शेयर कर रहा हूँ। तो कल का कैंडल अगर आज के डे लो के नीचे, ध्यान से सुनिए, कल का कैंडल अगर आज के डे लो के नीचे एंड चौबीस हजार एक सौ डेढ़ सौ के आसपास कहीं पे कल क्लोज हो जाती है मार्केट, तो समझ जाइए आने वाला जो हफ्ता है काफ़ी पेनफुल मार्केट के लिए होने वाला है। मिनिमम टारगेट तेईस हज़ार छः सौ के आसपास मार्केट नेक्स्ट वीक ट्रेड करने के लिए आ सकता है, तेईस हज़ार छः सौ। तो ये मैं पूरा एनालिसिस के साथ आपको बता रहा हूँ। एंड मुझे लंबे टाइम फ्रेम पे ना एक बहुत बड़ा एम पैटर्न भी मुझे यहाँ पे नजर आ रही है, ठीक है। एकदम प्रॉपर एम नहीं है, लेकिन जिस तरीके से स्ट्रक्चर फॉर्मेशन है ये एम पैटर्न ही बन रहा है बड़े टाइम फ्रेम पे। तो जब बड़ा टाइम फ्रेम पे जब बड़ा एम बनता है तो उसका ये जो राइट साइड का जो शोल्डर होता है ना, ये भी काफ़ी बड़ा बन जाता है। तो मेरे हिसाब से आने वाले वक्त में चौबीस हज़ार चार सौ, चौबीस हज़ार तीन सौ, चौबीस हज़ार सतहत्तर एंड चौबीस हज़ार, ये लेवल अगर शॉर्टर टाइम फ्रेम पे टूट जाती है, डेली टाइम फ्रेम पे, आवली टाइम फ्रेम पे, पैंतालीस मिनट के टाइम फ्रेम पे, तो आने वाले वक्त पे तेईस हज़ार छः सौ एंड इसके बाद बाद सीधा आपका जो है बाईस आठ सौ तक के लेवल्स आपको अगस्त सीरीज में नज़र आ सकते हैं। तो व्यू बहुत ज़्यादा क्लियर है मार्केट में, खरीदारी करनी नहीं है, कहीं पे फंसे हुए हैं तो उछाल पे बेच दीजिए, प्रोडक्शन लेके चलिए बाजार में, तभी आपको पैसा बनेगा। तो कल इंट्राडे के लिए एक्सपायरी के लिए व्यू शेयर कर देते हैं। देखिए कल nifty के एक्सपायरी के लिए हम लोग आ चुके हैं पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे, तीस मिनट में भी चलता है, ठीक है, तीस मिनट में आ जाते हैं। तीस मिनट के टाइम फ्रेम पे देखिए लास्ट थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम पे मार्केट ने अपना जो स्विंग हाई है उसको तोड़ा ही नहीं है मार्केट, ठीक है। ये स्विंग हाई को तोड़ नहीं पाई बाजार, इसको भी नहीं तोड़ पाई, यहाँ से भी रेजिस्टेंस ले लिया, यहाँ से भी आज रेजिस्टेंस ले लिया, यहाँ पे तो जा ही नहीं पाई मार्केट। तो चौबीस हज़ार पाँच सौ बोल सकते हैं कि कल के इंट्राडे के लिए मेक और ब्रेक है। देखिए वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, लेकिन जिस तरीके से मैं एनालिसिस शेयर कर रहा हूँ, मेरे को लगता है कि कोई और चैनल पे ऐसे सिंप्लीफाइड तरीके से आपको शेयर करता नहीं है। तो थोड़ा टाइम अगर नहीं दीजिएगा तो आप सीख नहीं पाइएगा। कमेंट्स पे ज़रूर बताइए, कुछ भी अगर आपको डाउट हो तो इंस्टेंट रिप्लाई आपको मिल जाती है। इसके अलावा जो है हम लोग टेलीग्राम पे भी काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है, व्हाट्सएप पे भी एक्टिव है, तो व्हाट्सएप का नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। चौबीस हज़ार पाँच सौ ये जो लेवल है इसके ऊपर अगर ब्रेकआउट आ जाता है तो आप यहाँ से शॉर्ट पोजीशन काट के लॉन्ग साइड पे बैठ जाइए। चौबीस छः सौ, चौबीस साढ़े सात सौ, चौबीस आठ सौ, वापस से आपको ये लाइफ टाइम हाई टेस्ट होता हुआ दिखेगा। अगर कल एक्सपायरी में शॉर्ट कवरिंग और आ गई तो पच्चीस हज़ार का लेवल भी फिक्स्ड हो जाएगा। तो मंथली एक्सपायरी है, कल कुछ भी हो सकता है। आपका हज़ार रुपया दस हज़ार भी बन सकता है, एक लाख भी बन सकता है, आपका एक लाख रुपया कल ज़ीरो भी हो सकता है, ठीक है। तो डिपेंड करता है आप कहाँ पे कौन से लेवल पे क्या लेवल्स पे आप एंट्री करते हैं, कौन से साइट का एंट्री लेते हैं, मार्केट का ट्रेंड आप समझ पाते हैं कि नहीं, इसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप कल कितना पैसा बनाएंगे। निचले लेवल्स पे मेरे हिसाब से जो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है दैट इज 24,314, 310 जो आज का लो है। इसके नीचे नीचे अगर बाजार ट्रेड करने लगे तो ये एक शॉर्टर टाइम फ्रेम पे 30 मिनट के टाइम फ्रेम पे बन जाएगा एम पैटर्न। अगर ऐसा कुछ पैटर्न बन जाती है तो समझ लीजिए 24,000 कल ही आपको देखने को मिल जाएगा। एक्सपायरी का प्रेशर है तो 24,000 को भी ये काट के 23,800 तक भी आ सकती है। तो जैसा मैंने आपको ऊपर में भी 25,000 का लेवल बता दिया, नीचे में भी 23,800 के लेवल्स संभव है, क्योंकि कल मंथली एक्सपायरी है। जो यहाँ पे आ, इंडिया विक्स आपको दिखा रही है ना कि 26-27% गिर चुकी है दो दिन में, ये एक ही दिन में ये रिकवर करेगी, समझ में भी नहीं आएगा आपको। तो इंडिया विक्स को देख के ये मत समझिए कि कल का एक्सपायरी साइडवेज हो जाएगी। आज जो बैंक nifty में हुआ है उससे भी पेनफुल nifty का एक्सपायरी हो सकता है, तो बी प्रिपेयर्ड, क्योंकि चार्ट्स में डेटा में ऐसे चीज़ें बन रहे हैं जो अभी मतलब फेवरेबल नहीं है यहाँ पे ऑप्शंस बेच के साइडवेज मार्केट में काम करने। एंड 11-12 के इंडिया विक्स पे कोई साइडवेज मार्केट में नहीं कमाता है, कोई ऑप्शन सेलर 11 के इंडिया विक्स पे नहीं कमाता है। ऑप्शन सेलर को मिनिमम 15-16 के इंडिया विक्स चाहिए बेच के कमाने के लिए। Premium ही नहीं, आप क्या कमाइएगा अभी बेच के? दस रुपये का Premium बेचिएगा, नेक्स्ट मोमेंट पे वो चला जाएगा सौ रुपये पे, ठीक है। तो अभी क्योंकि स्पाइक किसी भी साइड में आ सकता है, मार्केट का थोड़ा मोमेंटम बियरिश साइड पे आ रहा है, टोटली बियरिश नहीं हुआ है। चौबीस हज़ार के नीचे हम लोग बियरिश होना स्टार्ट होंगे। फिलहाल जो है momentum on the down side, क्योंकि हर एक टाइम फ्रेम पे आप देखिए स्विंग थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम पे जितना भी स्विंग हाई लगा है मार्केट का वो लोअर हाई इंडिकेट कर रही है। देखिए सिंपल है, technical analysis is very simple, but आप लोग इसको कॉम्प्लिकेट कर देते हैं। एक भी टाइम फ्रेम पे आपको दिख रहा है कि मार्केट ने अपना प्रीवियस स्विंग हाई को निकाला है, नहीं निकाला है, क्योंकि मार्केट का कल जो व्यू है ये 24,850 से ही मार्केट यहाँ से slowly and steadily bearish zone पे आ रहा है। अब हाँ, कुछ पॉजिटिव ट्रिगर आ जाएगा तो ये शॉर्ट कवरिंग करके एकदम से इसको काट के निकल जाएगी, लेकिन ऐसा होने के चांसेस काफ़ी कम है, ठीक है। तो कल के लिए चौबीस पाँच सौ ऑन द अपसाइड, चौबीस हज़ार चार सौ on the down side, and थोड़ा बड़ा रेंज कैप्चर करने के लिए चौबीस हज़ार तीन सौ ऑन द डाउन साइड को ध्यान में रखिए। ये तीन सौ का लेवल आज का डे लो अगर काट दिया मार्केट ने, चौबीस हज़ार तीन सौ अगर कट गया तो सीधा चौबीस हज़ार सतहत्तर एंड चौबीस हज़ार एंड तेईस हज़ार आठ सौ तक के लेवल्स आने के लिए तैयार हो जाएगी। ठीक है, तो ये nifty का पूरा एनालिसिस है। आपको मैंने फिबोनाची, ज्ञान थ्योरी, GANN FAN लंबे टाइम फ्रेम पे एक्सप्लेन किया, छोटे टाइम फ्रेम पे एक्सप्लेन किया, तो सब कुछ एक्सप्लेन मैंने यहाँ पे कर दिया। इसके अलावा कुछ और आपको जानना है तो उसका कमेंट्स पे ज़रूर आप यहाँ पे रिप्लाई कर दीजिए, कमेंट्स कर दीजिए, मैं उस पर रिप्लाई तुरंत कर दूंगा। थोड़ा ऑप्शन चेन भी देख लेते हैं कल के लिए। ऑप्शन चेन डेटा में देखिए कॉल राइटर्स कल के एक्सपायरी के लिए थोड़ा कॉशियस है। जिन लोगों को आज एक्सपायरी में दाना पानी मिल गया एक्सपायरी से पहले, उन लोगों ने निकाल लिया पैसा। कॉल राइटर का कुछ खास इंटरेस्ट है नहीं। Out of in the money calls में uh, जो है आज प्रॉफिट बुकिंग हुई है, यानी कि एग्जिट लिया है यहाँ पे कॉल राइटर्स ने। एट द मनी पे यहाँ पे थोड़े बहुत राइटर्स है, 55 लाख कॉन्ट्रैक्ट ओपन है चौबीस चार सौ पे, चौबीस पाँच सौ पे चौरासी लाख, 85 लैक्स एंड चौबीस चार सौ पचास पे पैंतीस lakh. On the contrary side यहाँ पे भी पुट राइटर्स का कुछ खास कॉन्फिडेंस नहीं है कि पच्चीस हजार के भी प्रीमियम्स को यहाँ पे जो है राइट करके रख सकते हैं। देखिए काफ़ी अच्छा डीके मिल चुका है उन लोगों को, चौबीस हज़ार आठ सौ पचास पे ही काफ़ी अच्छा डीके उन लोगों को मिल चुका था, लेकिन पुट राइटर ट्रैप हो गए थे, तो आज फाइनली पुट राइटर्स ने उस पोजीशन से एग्जिट लिया है। चौबीस चार सौ पचास से लेके पच्चीस हजार के ऊपर ऊपर जितना दूर कॉल यहाँ पे जो है ऑप्शन चेन का डेटा जाता है, पुट राइटर ने हर एक स्ट्राइक प्राइस से अपना कॉन्ट्रैक्ट उठा लिया है। मतलब जो भाव मिल रहा है ले लो, कल हो सकता है कि मार्केट चौबीस हजार के नीचे आ जाए एंड त्राइमाम त्राइमाम करना पड़े। तो पुट राइटर्स में भी वो खौफ है, जो कॉल राइटर्स में वो कंफर्ट दिखने को मिल रहा है कि पैसा मिल चुका है, मार्केट नीचे आ चुका है, चलो एक बार प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। तो खौफ है पुट राइटर्स में, कंफर्ट है कॉल राइटर्स में। एक्सपायरी थोड़ा बियरिश साइड पे कट सकता है, प्राइस एक्शन डेटा दोनों ही सेम स्टोरी बता रहे हैं। ठीक है, तो कल के लिए थोड़ा मेंटली प्रिपेयर रहिए। चौबीस हज़ार तीन सौ के नीचे जैसे ही market trending on the down side आने लगे, मार्केट को कैप्चर मत कीजिए, don't try to catch a falling knife like today in bank Nifty. कल बहुत ज़्यादा पेनफुल हो सकता है एक्सपायरी, तो थोड़ा कॉशियस रहिए। लेकिन हाँ, चौबीस हज़ार पाँच सौ को अगर मार्केट निकाल देती है ऊपर, डेफिनेटली आप कल के कॉन्ट्रैक्ट्स को या फिर नेक्स्ट वीकली कॉन्ट्रैक्ट्स को आप जो है यहाँ पे लॉन्ग करके चल सकते हैं। लेकिन जब तक चौबीस हज़ार पाँच सौ ऊपर में नहीं निकलता है, पॉजिटिव व्यू nifty में नहीं बनानी है। ठीक है, तो कल के लिए एनालिसिस सिंपल है एंड इतना ही था। वीडियो पसंद आए तो एक बार लाइक का बटन दबा दीजिए सब मिलके, नीचे सब्सक्राइब का बटन भी है उसको भी दबा दीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन का लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे जो है everything we discuss about results, news, सारे न्यूज़ के अपडेट्स जो भी है स्टॉक रिलेटेड सब कुछ आपको यहाँ पे ए टू जेड मिल जाता है टेलीग्राम चैनल पे। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much guys, thanks for watching. फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।